जय जोहार संगवारी हो, नमस्कार, जय chhattisgarh. स्वागत है आप सबके आपके अपन YouTube channel CG vlogger mamta में। त संगवारी हो, आज मैं आप मन पर लेके आऊँ एकदम देसी तरीका से घी के रेसिपी। जी हाँ संगवारी हो, कैसे आप मन हम मलाई से एकदम आसान तरीका से मक्खन निकाल सकते हो और मक्खन से घी बना सकते हो। एला आज मैं आप मन ला बताऊँ बिना कोई गर्म ठंडा पानी के एकदम आसान तरीका से। आप मन ला बहुत ज़्यादा आसान लगी और वीडियो जरूर से पसंद है। अगर वीडियो आप मन ला पसंद आते तो एक लाइक शेयर संगे में जो भी नवा जुड़ते हमारे परिवार से सब्सक्राइब कर दो संगवारी हो। तो चलो फिर शुरू कर लेते हैं।
शायद ये वीडियो ला देखे के बाद आप मन कभी ये नहीं कहू कि हमन ला भी मलाई से जो है मक्खन और ओकर से घी बनाए बर नहीं आए। आज शायद मैं सबसे आसान तरीका आप मन के बीच में शेयर करत हूँ संगवारी हो। बहुत ज़्यादा मैं अलग-अलग तरीका से मलाई से घी बना हवं, पर मोला ये तरीका बहुत ज़्यादा आसान लगिस हे। मोला लगिस कि एला आप मन के बीच में शेयर बिल्कुल करना चाहिए और ओकर सेती मैं आज ये वीडियो ला लेके आ हूँ आप मन के बीच में। एकदम सही, एकदम परफेक्ट और बहुत कम समय में आप मन ह malai se ghee बना के तैयार कर सकते हो, जो एकदम शुद्ध घर के बने हुए है ना। तब बहुत ही आसान तरीका हवे, ये देख सकत हो आप मन ह, जैसे कि देखे से ही पता चलत होही कितना बढ़िया ये हमर malai se ghee बन के तैयार हो हे। त एला मैं कैसे बनाहूँ आगे आप मन ला देखे बर मिली। उम्मीद है संगवारी हो आज की वीडियो आप मन ला ज-, बहुत ज़्यादा पसंद आही और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करूँ ताकि हमार बहिनी मन एकर लाभ उठा पाए और सब कोई जान पाए। तो चलो फिर शुरू कर लेथन एला मैं कैसे बना के तैयार करे हूँ, आओ देख लो आप मन ह। सबसे पहले तो मलाई चाहिए। मलाई संगवारी हो जब घर में दूध होथे या दूध आते कहीं से भी तो हमन दूध ला उबालथन और उबाले के बाद ना एला रख देथन। जब ये नॉर्मल हो जाथे, ठंडा हो जाथे या फ्रिज में भी आप मन रख दो तो एकर ऊपर दूध के ऊपर मतलब एक मोटा से परत जम जाथे जेला हमन मलाई कहथन और ओ मलाई ला इकट्ठा कर करके आप मन ला रखना है। जब कभी भी आप मन malai se ghee बनात हो तो सबसे पहले रात कन आप मन ला मलाई ला बाहर निकाल के रख देना है और सवेरे एकर घी बनाना है। एकर से ही आपके जो malai se ghee बहुत आसानी से बनही और मलाई से मक्खन बहुत आसानी से निकलही। अब एकर पर आप मन ला का करना है, रात को मैं निकाल के रख दे रही हूँ ये मलाई ला और ओकर बाद मैं एला फेंटत हूँ। एमे नहीं आप मन ला कोई ठंडा पानी डालना है, नहीं कोई गर्म पानी। कतनो भी ठंडा के मौसम हो, कतनो भी गर्मी के मौसम हो, आसानी से आपके मलाई से मक्खन निकलही। बर्तन छोटे लगत रही से एकर सेती मैं दूसरा बर्तन में एला डाले हूँ, जैसे कि आप मन ला दिखत होही। अब आप मन ला का करना है, ऐसे विस्कर होही आप मन कर ओकर सहायता से या फिर सबसे बेस्ट मोर लगथे हाथ, हाथ के सहायता से आप मन बस एला ऐसे फेंटो। लगभग पाँच मिनट के अंदर में आपके मलाई से मक्खन अलग हो जाही। आप मन ला जब ऐसे लगना चालू होही ना कि अरे बस हो गई, ये तो होने वाला नहीं है, ये तो बिल्कुल क्रीम क्रीम जैसे हो गई है, मक्खन तो अलग होते नहीं है, वही जगह आप मन हा थोड़ा से पेशेंस रख लो, रख लो और आपकी जो मलाई से मक्खन होना चालू हो जाही। ये देखा, ये थोड़ा सा एकदम हल्का टाइप के हो गए है और थोड़ा अलग लगा थे हाथ में, जिसे ना अलग ही टाइप के महसूस होथे। बिल्कुल ऐसे होही ना संगवारी, वही जगह आप मन ला फेंटते जाना है, फेंटते जाना है। और एक लगभग पाँच मिनट में, पाँच साढ़े पाँच मिनट में आपके मलाई से मक्खन अलग हो जाही। ये एकदम दाना दाना हो गए, अभी भी मक्खन अलग नहीं होए, बस होने वाला है। तो फिर से आधा से एक मिनट फेंटबो और हमर मलाई से जो है मक्खन और ओकर जो पानी है वो अलग हो जाही। ये देख सकत हो जो कि दूध में पानी रहिथे और मलाई में भी थोड़ा बहुत पानी चल देथे तब वो अलग हो गए है और हमार मक्खन अलग हो चुके हैं। ये आप मन देख सकत हो कितना आसान तरीका से बिना कोई ठंडा गर्म पानी, कोई बर्फ़ के टुकड़ा डाले बिना ये जो मलाई से मक्खन है ओला मैं निकाले हवं। शायद ये सबसे आसान तरीका आप मन ला लगिस होही। तो बस आप मन ला एक फार्मूला है में कि जब कभी भी आप मन ला मलाई से घी बनाना है, मक्खन निकालना है, तो ओकर बर आप मन ला ओ मलाई ला कम से कम सात से आठ घंटा बर बाहर रख देना है फ्रिज से। ये बात के आप मन ध्यान रखो। एक हमार मक्खन निकल चुके हैं। अतका अकन मलाई से अतना सारा मक्खन निकले है जिसे कि आप मन ला दिखत होही। अब बारी आथे एला धोए के, काबर कि जब हम मलाई ला इकट्ठा करथन ना तो ओमे एक खुशबू रह जाथे जो कि अच्छा नहीं लगे, है ना। त ओला हमला धोना जरूरी है संगवारी हो, और अच्छा से चार से पाँच पानी धोना जरूरी है। आप मन जब ठंडा पानी मतलब नॉर्मल पानी ही डालना है एमे, और डाल के एला जब धोहू ना तो ओकर जो खुशबू है वो ये पानी के द्वारा बाहर निकल जाही और आपके एकदम शुद्ध मक्खन तैयार हो जाही, जेला आप मन हा मक्खन के रूप में इस्तेमाल कर सकथव और एला ऐसे भी ब्रेड रोटी ये सब में लगा के खा सकथव। अगर खाली मक्खन नहीं खाना है तो ये मक्खन से घी भी आप मन बना सकथव, जो कि आगे मैं आप मन ला बताहूँ। तो एक देखो कतेक नरम एकदम जबरदस्त मक्खन मलाई से निकल गए है और बहुत ही आसान तरीका से। तो ये जो मक्खन है ओला मैं अच्छा से धो देहूँ संगवारी हो। और ये जो पानी है एला आप मन दही जमा सकथव या फिर आप मन हा जैसे भी यूज़ कर सकथव, आटा साने में कर सकथव आप मन हा। तो एक अब मैं कढ़ाई गरम करे हूँ और एमे हमार जो मक्खन बने है ओला मैं हा डाल दे हूँ। लगभग पाँच मिनट तो आप मन ला फेंटे बर लगिस हे, यानी कि मलाई से मक्खन निकाले बर वही पाँच मिनट आप मन ला घी बनाए बर लगी। दस मिनट में आपके ये जो आ, मलाई से घी के प्रोसेस है पूरा कंप्लीट हो जाए और बिल्कुल घी बन के तैयार हो जाए। धीमे धीमे आंच में छोड़ देना है और थोड़ा ही देर में आप मन देखो आपके मक्खन एकदम पिघल जही गरम होते ही, और ओकर बाद धीरे धीरे यह घी भी बन जाही। धीमे धीमे आंच में ही बनाना है, तेज आंच में नहीं बनाना है। अगर आप मन तेज आंच में बनाहू तो कलर थोड़ा से ब्राउन टाइप के हो जाथे। अगर आप मन ला थोड़ा डार्क कलर पसंद है, जैसे कि कई झन मन हा घी थोड़ा से ज़्यादा ललहू टाइप के पसंद करथे ना, तो आप मन हा वैसे भी एला बना सकते हो। पर ये गाय के दूध के जो है मक्खन हरे संगवारी हो, तो से मैं घी बनाता हूँ तो ये थोड़ा से दानेदार सफ़ेद हो बनी। तो एक देखा आप मन हा बहुत ही बढ़िया धीमे धीमे आँच में पकावत हवं। और ओकर बाद ये बस घी बनने ही वाला है, अंदर में हमार घी अलग दिखत हवे और ये ऊपर में जो मलाई होथे वो अलग दिखत हवे, है ना। त ओला हमला बस छान के अलग कर देना है। तो जब इसे झाग झाग टाइप के हो जही और आप मन ला लगही कि ये बन गए है, बस उतार देना है। वही जगह आप मन उतार दो, जैसे कि मैं आप मन ला बतात हूँ पहचान के ऊपर इसे झाग झाग होही और एकदम तेल ह अलग दिखी आप मन ला, मतलब घी ह अलग दिखी और ये अलग दिखी, ओकर बाद ही आप मन ला उतार देना है। ये देखो जब ये ऐसे हो जाही ना, एकर मतलब आप मन ला समझ जाना है कि आपके जो मक्खन है वो घी बन चुके हवे। अब बस आप मन ला तुरंत एला छान देना है गर्मी गरम में, काबर कि ठंडा होए के बाद में ये जमना शुरू हो जाही और ओकर बाद फिर आप मन एला छान नहीं पाहो, त गरम गरम में ही एला छान देना है। ये देखो संगवारी हो, हमारे मलाई से जो है मक्खन निकल गए और वो मक्खन से घी भी बन के तैयार हो गए। एला आप मन छन्नी में छान दो संगवारी हो। ये देखो तो देखे हो आप मन हा कतका अकन मलाई रही से और कतका अकन मलाई से अतेक अकन घी बन के जो है तैयार हो गए, एकदम देसी तरीका और सबसे आसान तरीका से। बस एला आप मन ला इसे छान देना है और छाने के बाद जब ये नॉर्मल हो जाए तब आप मन ला जे भी डब्बा में स्टोर करना है आप मन कर सकते हो, बिना कोई मिलावट, बिना कोई झंझट और बिना कोई ताम झाम के बहुत ही कम समय में ये हमर बन के तैयार हो गए घी संगवारी हो। बस आप मन ला एला छान देना है। और अभी तो ये हा तेल जैसे दिखत है, है ना। जब ये हा नॉर्मल हो जाही और थोड़ा समय हो जाही, पाँच घंटा छः घंटा, ओकर बाद यह जैसे घी जमथे ना बिल्कुल वैसे हा जम जाही। त एकर आप मन ह देख सकत हो संगवारी हो, ये मैं पहले से और घी बना के रखे हवं जो कि एकदम मस्त बने हे। और आज के भी ये देख सकत हो वही तरीका से मैं बना हूँ। ये देखा हो आप मन ह कितना दानेदार ये घी हरे, ये सब जो है गाय के ही दूध के घी हरे, एकदम दानेदार और एकदम बढ़िया बने हे। और ये देखो एला मैं थोड़ा सा खाली करे हूँ, ये थोड़ा थोड़ा सेम खाली रही से तो एक ठन ला पूरा भर दे हूँ। और ये वाले घी जो भी बना हूँ ओला जब नॉर्मल हो जाए तो दूसरा वाले में मैं डाल दूँ।
उम्मीद है संगवारी हो आज के ये वीडियो आप मन ला पसंद आइस होही। आइस ना तो आप मन भी जरूर से ए तरीका से घी निकालू और अपन अनुभव ला कमेंट बॉक्स में जरूर से साझा करू और कौन कौन ए तरीका से निकालथो एला बताओ घलो। तो चलो फिर संगवारी हो लाइक कर दो, शेयर कर दो, जो भी नवा जुड़ा था हमारे परिवार से सब्सक्राइब भी कर दो। तो मिलता हूँ अपन से जल्दी एक नया वीडियो के संग, तब तक बर मोला दे विदा, नमस्कार।